नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel SM STUDY GURU पर। Railway NTPC 8 March 2nd shift का एग्जाम समाप्त हो चुका है और मैक्सिमम क्वेश्चन के साथ मैं आ चुका हूं, तो डिस्कस करेंगे सभी क्वेश्चंस और जानेंगे इस शिफ्ट का रिव्यू और सभी प्रश्न जो, जो कि 100% सही प्रश्न ही बताए जाते हैं, आपको चैनल पे पता है। तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए और लाइक और कमेंट ज़रूर किया करिए। तो डिस्कस करते हैं अपने पहले प्रश्न से। यहाँ पे पहला प्रश्न देखने को मिला है, क्वेश्चन पूछा गया है कि एनजीटी का चेयरमैन यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का चेयरमैन पूछा गया है, जो कि जस्टिस आदर्श कुमार गोयल इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए थे चार और उनमें से पूछा गया था कि नहीं है, तो हम बता देते हैं कौन-कौन से हैं। तो यूरेटस, ब्लेडर, किडनी और यूरेथ्रा, ये सब हैं। तो इसमें से जो भी ऑप्शन में रहा हो उसको आप लगा सकते हैं। यहाँ पे हिंदी में भी लिखा है, आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन था आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है, 2019 में 50वीं वर्षगांठ किसकी मनाई गई थी? तो ये इसरो इसका सही आंसर होगा। 15 अगस्त 1969 को, जी हाँ, 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना हुई है इसरो की, और इसका फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो ये भी पूछा जा सकता है। और फाउंडर की बात करें तो इसके विक्रम साराभाई इसके फाउंडर हैं और चेयरमैन के सिवान हैं। तो इस प्रकार ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इसको भी याद रखना है। बाकी जो क्वेश्चन पूछा गया था वो यही था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, इबादत खाना, इबादत खाना से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पे जो भी पूछा गया हो कि कहाँ पे है, तो फतेहपुर सीकरी में है। किसने बनवाया, तो अकबर ने बनवाया, और कब बनवाया, तो 1575 इसका सही आंसर होगा। तो जो भी पूछा गया हो कैंडिडेट आंसर कर सकते हैं। कुछ कैंडिडेट ने बताया कि दीन, दीन इलाही की स्थापना पूछी गई थी, तो दीन इलाही की स्थापना आप लोग कमेंट करके बताएं कि कब हुई थी, या अगर पूछा गया था तो आप कमेंट करके ज़रूर बता दें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है, लगातार 6 साल तक आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन हैं? तो सोनिया गांधी इसका सही आंसर होगा। यहाँ पे लगातार 6 वर्ष की बात की गई है तो सोनिया गांधी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि पहली भारतीय महिला आईएनसी की अध्यक्ष कौन थी? तो ये थी सरोजनी नायडू। अगर यहीं पे पूछा जाता कि पहली महिला आईएनसी के अध्यक्ष तो हो जाता एनी बेसेंट आंसर। तो सरोजनी नायडू 1925 के अधिवेशन में जो कि कानपुर में हुआ था उसकी अध्यक्षता उन्होंने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि किस लेंस से छोटी चीज़ को बड़ा करके देखा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तल लेंस, और इसको हम आवर्धक लेंस भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि हॉर्नबिल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है, तो नागालैंड इसका सही आंसर होगा। कई बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन और मैं बार बार यही कहता हूँ कि आप लोग यदि भविष्य में पेपर देने वाले हैं एनटीपीसी का तो आप प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से क्वेश्चन जो है जितने भी करवाए गए हैं, जितने भी शिफ्ट हुए हैं, सबके एनालिसिस आपको मिल जाएंगे। प्लीज़ वहाँ पे देख लीजिए, क्योंकि 50% आपका स्कोर जीएस का यहीं से हो जाएगा। लगातार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिला है, कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं, एक जीबी में कितने बाइट होते हैं, तो यहाँ पे 10 की घात 3 इसका सही आंसर होगा। इसको भी नोट कर सकते हैं आप, 10 की घात 3 बाइट इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि प्राथमिक मेमोरी कौन सी है, तो कुछ प्राथमिक मेमोरी के नाम बता देते हैं, ऑप्शन के अनुसार आप कर सकते थे, RAM, ROM, cache memory, P ROM, E P ROM. तो इनके सबके फुल फॉर्म भी हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, तो ये आपकी प्राइमरी मेमोरी हो जाएंगी। बाकी सेकेंडरी मेमोरी पूछा जाए तो आप कर सकते हैं इसी के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, क्वेश्चन आया था कि डीएनएस का फुल फॉर्म, डीएनएस का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो डोमेन नेम सिस्टम इसका सही आंसर होगा। तो कंप्यूटर से 3 क्वेश्चन लगभग पूछे जा रहे हैं, 2 से 3 क्वेश्चन, तो उनको भी आप एक बार फुल फॉर्म देख लीजिए, इनपुट आउटपुट डिवाइस देख लीजिए कंप्यूटर से, और बाकी जो है M B, G B, T V, gigabyte, ये सब हम कई बार बता चुके हैं, तो आप इसको भी देख के जाएँ। वन्य जीव अधिनियम 1972 में आया, तो यही क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईआईटी मद्रास ने कौन सा रोबोट बनाया है, तो उस रोबोट का नाम है ग्रेस्प मैन, ग्रेस्प मैन उसका रोबोट का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, सत्याग्रह आंदोलन किस एक्ट के लिए शुरू किया गया था, तो यहाँ पे रॉलेट एक्ट सही आंसर होना चाहिए। कैंडिडेट सही क्वेश्चन कमेंट करके बता सकते हैं। जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन आए हैं जो कि कैंडिडेट के द्वारा बताए गए हैं। जिन कैंडिडेट का इस शिफ्ट में पेपर था तो प्लीज़ कमेंट करके और भी क्वेश्चन बता सकते हैं, हम उनके क्वेश्चंस के आंसर को जो है कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। मेरी कोशिश रहती है कि हर एक कमेंट का जवाब दिया जाए। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला है कि जीएसटी किस संशोधन के तहत है, तो एक सौ एकवां संशोधन कई बार डिस्कस कर चुके हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि 2020 में लद्दाख का उप मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, क्योंकि एक केंद्र शासित राज्य है तो यहाँ पे उप मुख्यमंत्री होंगे, तो मनोज सिन्हा को बनाया गया था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है, वायुमंडल में CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पूछी गई है, तो 0.04% इसका सही आंसर होगा। रघुराम राजन की बुक पूछा गया था कि कौन सी बुक है, तो यहाँ पे हम दो इंपॉर्टेंट बुक जो हैं उनकी बता देते हैं, एक है the third pillar और एक है I do what I do. तो ये दो बुक जो है मुख्य बुकें हैं, तो ये भी ऑप्शन में शायद दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि इटालियन ओपन 2020 का विनर, तो यहाँ पे हम बता दें अगर महिलाओं की बात की जाए तो सिमोना हालेप ने जीता था, और अगर पुरुष एकल की बात की जाए तो यहाँ पे नोवाक जोकोविच इसका सही आंसर होगा। तो दोनों को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि रोलेक्ट एक्ट कब आया, तो यहाँ पे इसको हम काला कानून भी कहते थे।
तो 1919 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो गंगा की कुछ सहायक नदियाँ हम बता देते हैं, जो भी ऑप्शन में रहा हो उसके अनुसार इसको करना था। और गंगा की अगर लंबाई की बात की जाए तो 25-25 इसकी लंबाई होती है। यहाँ पे यमुना, घाघरा, सरयू, ताप्ती, गंडक, कोसी, रामगंगा और बागमती ये मुख्य सहायक नदियाँ हैं गंगा की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि महाभियोग से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो इसको कमेंट करके कैंडिडेट जरूर बता दें। कमेंट बहुत से लोग देखते हैं तो उनको पैटर्न का पता चल जाता है, तो आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। महाभियोग के बारे में अगर पूछा गया क्वेश्चन तो राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग लगता है और आर्टिकल 61 के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग के तहत उसको हटाया जा सकता है। बाकी क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन था आप बता सकते हैं कमेंट में। अगर यहाँ पे हम लेवल की बात करें तो मैक्सिमम क्वेश्चन हमने जीएस के बता दिए हैं, आप लोग लेवल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे मॉडरेट लेवल की जीएस कैंडिडेट के द्वारा बताई गई पूछी गई है। और यहाँ पे रीजनिंग में puzzle, coding decoding, series, syllogism और ब्लड रिलेशन ये मुख्य चैप्टर देखने को मिले हैं। यहाँ 3 से 4 क्वेश्चन पजल के, कोडिंग डिकोडिंग के 3 से 4 क्वेश्चन, सीरीज के 3-4 से क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। तो ये चैप्टर आप रिवीजन करके जा सकते हैं। बाकी अगर लेवल की बात की जाए तो मॉडरेट लेवल की रीजनिंग देखने को मिली है। मैथ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अलजेब्रा से 3 से 4 क्वेश्चन देखने को मिले हैं और ज्योमेट्री से 1 से 2 क्वेश्चन देखने को मिला है। Percentage, profit loss, LCM, HCF, CISI, DI और रेशियो ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं, इनके भी रिवीजन आप अच्छे से करके जाएं। बाकी अगर मैथ के लेवल की बात की जाए तो मैथ का लेवल भी moderate level, easy to moderate देखने को मिला है। तो प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं, जिन्होंने इस शिफ्ट में पेपर दिया है वो अपना रिव्यू दे सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।